हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो ब्लॉग स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कर लेते हैं कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के बटन दबा दीजिए ताकि आप लोगों को मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो
तो अभी <clears throat> सुबह का सात बज रहा है और हम लोग घर जा रहे हैं। जिया सो रही है, आज जिया का छुट्टी है क्योंकि उसका मंडे को ना एग्जीबिशन है, तो उसी का छुट्टी मिला, दिन है शनिवार। <laughs> और मेरा गला बैठा हुआ है क्योंकि मुझे कोल्ड हो गया। दो दिन से ना ब्लॉग नहीं बना रहे क्योंकि सर्दी से ना हम दिमाग ही पक गया। फिर भी सुबह सुबह घर देखने जा रहे। तो ठंडी बहुत है। <laughs>
तो आप लोगों को दिखाते हैं कि कल क्या-क्या काम हुआ था। तो जो जीसू का जो रूम है ना, यहाँ पे टाइल्स लग चुका है और साइड में कॉर्नर में अभी थोड़ा सा स्पेस छोड़ दिया गया है क्योंकि इसमें ना कहीं ड्रेन के लिए जो पाइप होता है ना वो नहीं लगा था, तो उसके लिए तो वो लगाना बाकी है। बाकी अब इधर आते और कहाँ पे काम हुआ था। तो ये जो बाथरूम और टॉयलेट वाला था ना, तो इसका जो हॉल था यहाँ पे भी लग गया। लाइट नहीं है, अभी लाइट जला देते हैं और उसके बाद फिर आप लोगों को अच्छे से दिखाते हैं। तो चलिए लाइट जल गई है और ये देखिए इतना काम हो गया है। अभी भी इसमें भी ना थोड़ा बहुत काम बाकी है। हर जगह आपको कहीं पे भी पूरा कंप्लीट नहीं मिलेगा कि पूरा काम हो गया हर जगह। ये लोग थोड़ा थोड़ा करके ना हाँ, कोई ना कोई काम अभी अटकाए हुए हैं, बाद में सारी फिनिशिंग होगी और उसके बाद फिर आप लोगों को पूरा दम दिखाएंगे और कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। घर आ चुके हैं और जिया भी सो के उठ चुकी थी, तो हम लोग यहीं पर बैठ के बात कर रहे थे। ये कहाँ गए? <laughs> ये घर गए हुए हैं क्योंकि हमको छोड़ दिए थे ना, और उस समय लेबर उबर सब कोई आ चुका था। तो नाश्ता कर, करके चाय वाय पी के और उसके बाद ये चले गए। और आप लोग को यहाँ पे दवाई का डब्बा भी दिख रहा होगा, तो इनको भी ना कोल्ड हो गया है, तो रात में ये दवा खा के और उसके बाद ही फिर सोए थे। और जिया यहाँ पे बैठी है और मैं क्या नाप तोल कर रही हूँ, कल से ना मेरे दिमाग में इसे घूम रहा है क्योंकि इधर बहुत ज़्यादा खाली खाली सा लग रहा है और ना मज़ा नहीं आ रहा था। तो मैं सोच रही थी कि जो सिंगल वाला सोफ़ा है ना, अगर किसी भी तरह इसमें अट जाए तो एक तो सिंगल सोफ़ा यहाँ पे लगा देते हैं। जो अंदर रूम में जो चेयर है ना, वो चेयर आ जा रही है लेकिन ये सोफ़ा नहीं आ पा रहा है। अब चेयर वहाँ से अगर इधर करेंगे ना तो फिर एक चेयर वहाँ पे रह जाएगी, तो सिंगल अच्छा नहीं लगेगा, तो इसीलिए नहीं लाए। बाकी इधर का सब कुछ ठीक कर चुके हैं और चलेंगे अब अपना काम जो है ना वो स्टार्ट करेंगे और आज वॉशिंग मशीन निकालेंगे। तो इनकी जो शर्ट है ना, ये धोना था, जैसे दो शर्ट है अभी बीच में ना ये शर्ट चेंज कर लिए थे, लेकिन ये वाली शर्ट हम धोए नहीं थे, तो ये वाली शर्ट ले जाते हैं। पैंट भी सोच रहे थे कि धो दे, फिर हम नहीं धोए क्योंकि आज इनकी इवनिंग की शिफ्ट है ना, तो हो सकता है जाएंगे तो अब उनको चाहिए, तो कल फिर वॉशिंग मशीन फिर से निकलेगी और फिर से धुलेगा।
तो जो शर्ट था वो सब बाहर कर दिए, जो धोने धाने वाला था ना वो बाहर कर दिए, दवाई का डब्बा भी अपनी जगह पे रख दिए। आप लोग यहाँ पे देख रहे हो पूरा भी बेड उड सब फैला हुआ है क्योंकि कोई काम हुआ ही नहीं था और साथ में रखे हैं काजू और बादाम यानी ड्राई फ्रूट्स का डब्बा, क्योंकि सोच रहे थे ना कि अछवानी थोड़ा सा बना ले ठंडी में, वो सबसे ज़्यादा काम करता है और मुझे तो बहुत जल्दी जल्दी ठंडी लगती है, पता नहीं क्यों ना हल्का सा भी मौसम इधर उधर होता है ना, हवा हवा होती है तो बस मुझे ठंड लग जाती है। मेरा मेरा शुरू से यही हाल है। तो इधर का बेड वेड सब कुछ ठीक कर चुके हैं और अभी भी आप लोगों को मेरी आवाज़ थोड़ी सी चेंज लग रही, तबीयत वाकई नहीं ठीक है। कल भी मेरा ब्लॉग नहीं गया, लेकिन आज मैं सोच रही थी ना कि नहीं आज ब्लॉग तो जाना ही जाना चाहिए, तो बस आप लोगों के लिए मैं इसीलिए थोड़ा ना थोड़ा सा आप लोग एडजस्ट करिएगा, थोड़ा सा आवाज़ वो हो रहा है तो। तो यहाँ पर मैं नाश्ता करने के लिए बैठ गई हूँ और जिया आज घर ही में थी ना, तो झाड़ू पोछा वही करी और मैं कल रात में भरता बनाई थी तो भरता बचा था तो पराठा बना लिया, पराठा और भरता खाए, ठीक है। तो झाड़ू पोछा सब जिया का अपना हो रहा है और इधर मैं जो वॉशिंग मशीन में जो डाले थे वो सब धुल चुका है, एक दो बार कपड़ा वपड़ा सब धो के ना डाल भी चुके हैं और ये लास्ट था तो ये भी हम सोचे लाओ धो के डाल दे। धूप देख लीजिए तो कितनी अच्छी आई है। तो चेयर ना जहाँ जहाँ धूप हो रहा है वहाँ वहाँ से उठा उठा के चेयर वहाँ पे रख रख के बैठ रहे थे। अभी कहना है कि धूप बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है बैठने में और साथ ही साथ में ना हवा भी चल रही है, तो ज़्यादा देर आप धूप में भी नहीं बैठ सकते, वो जो ठंडी ठंडी हवा ना तो वो ज़्यादा चली थी। तो बस मैं नहाने के लिए जा रही थी, बाथरूम में गए तो ये जो टब है ना ये वाकई गंदा हो गया था और बाथरूम में इतना स्पेस नहीं होता है कि बैठ के आराम से टब वब धोएँ, तो यहाँ पर ले आए हैं और आँगन में ही इसको टब को अच्छे से धो लेते हैं और उसके बाद फिर इसको लेके जाएंगे, फिर नहा लेते हैं ताकि ऐसा ना हो कि बे टाइम ज़्यादा टाइम हो जाएगा ना, फिर नहाने में तबीयत ख़राब हो जाएगी, इसीलिए फटाफट नहा लेते हैं। और नहा के अभी ये शाम का टाइम है, पाँच सवा पाँच के लगभग हो रहा था, जिया ट्यूशन से आने वाली है, तो सब जो सूख गया था ना तो मैं सोची कि लाओ इसको उतार के रख देते हैं। और ब्रेड वाला आया था तो मैं आप लोगों को ना दिखाने के लिए कि देखिए हम लोग के यहाँ कैसे ब्रेड वाला, इधर बीच जब लॉकडाउन लगा था तब ये नहीं आ रहे थे। और इन लोग का जो ब्रेड होता है ना एकदम फ्रेश होता है, मार्केट वाला तो आपको एक दो दिन का मिलेगा, लेकिन ये लोग क्या है ना कि इनके यहाँ फ्रेश एकदम मिलता है। इन लोग के ब्रेड से ना स्मेल आती है ब्रेड की, तो बहुत अच्छा। तो इधर अभी सब हटा उटा लिए थे चेयर वेयर और मुझे गन्ना दिख गया। दोपहर में क्या था ना कि जिया गन्ना छीलने के लिए बोल रही थी कि छील दीजिए कोई तो मैं मैं खा लूँ, वो छील नहीं पाती है, खाने में उसको बहुत मज़ा आता है। तो मेरा तबीयत ठीक नहीं था तो मैं नहीं छील के दी थी, तो अभी जब देखे तो उसके लिए छील के और रख दिए और उसके बाद फिर मैं अपना काम करी। तो जिया आ चुकी है तो मैं ऐसे बोल रही थी कि बेटा छील के रख दिए गन्ना खा लो।
तो चलिए फटाफट उतार लेते हैं। और सूखा नहीं था, जो जो मोटा मोटा वाला है ना वो सूखा नहीं था, जैसे कि जो मेन मेन उधर कमर उमर पे जो इलास्टिक उलास्टिक होती है ना, तो वहाँ पे सूखा नहीं था, लेकिन फिर भी सब उतार उतार के और रूम में रख देंगे। और उसके बाद फिर मॉर्निंग में जो सूखा होगा तो उसको छोड़ के बाकी जो हल्का फुल्का होगा उसको मॉर्निंग में धूप में डाल देंगे। तो चलिए दरवाज़ा जब बंद कर देते हैं। शाम जैसे ही होना, अब तो बहुत जल्दी ही रात होने लगती है, तो शाम होते ही ना हम बंद वंद करके और चुपचाप आके बैठ जाते हैं। उसके बाद कोई भी वीडियो नहीं बना। और ये है नेक्स्ट डे मॉर्निंग की क्लिप है। और रात में ये बाज़ार गए थे तो सब्जी वब्जी लेकर आए थे, मूली है और बहुत ज़्यादा नहीं है, हल्की फुल्की जो है ना हरी सब्जी वब्जी थी तो वो लेकर आए थे। और उसके बाद मैं इधर अपना काम करने लगी। अभी जिया गई है ट्यूशन, तो ये सब जो जो बिछा था यानी आयरन कर रही थी, ये वाली जो चादर है ना ये मिक्स वाली है, तो इस पे क्या होता है ना आयरन अगर करिए ना तो उस पर प्रेस लग जाता है। तो ये देखिए ये आ चुके हैं दूध लेकर और साथ में लेकर आए ना लिट्टी। तो लिट्टी का नाश्ता करेंगे और उसके बाद सीधे फिर घर जाएंगे, फिर जल्दी आएंगे क्योंकि जिया भी ट्यूशन से आने वाली है। चाबी तो वैसे हम दे के चले जाते हैं कि अगर बाय the way हमको लेट हो गया ना तो जिया रूम में आ सकती है।
तो अभी साढ़े आठ हो चुका है और ये आए ना तो बोले कि पहले वो ये खुद ही घर जा रहे थे, लेकिन हम ही इनके पीछे पीछे लदक गए <laughs> कि हम भी चलेंगे। ये नहीं चाह रहे कि हम जाए क्योंकि मुझे कोल्ड हो गया, तो लेकिन इनको भी तबीयत इनकी भी ख़राब है, तो हम एक ही साथ में चले गए। तो झाड़ू देखिए आधा ही में अभी वैसे ही पूरा घर छोड़ के जा रहे हैं। आने के बाद ना काम करेंगे। और जिया गई है ट्यूशन और नाश्ता ये कर चुके, हम भी कर चुके नाश्ता। दवा खाना था लेकिन अभी तक दवा नहीं खाए क्योंकि तुरंत ही ना नाश्ता करके दवा नहीं खाएंगे, आएंगे तो चाय पियेंगे और उसके बाद फिर।
तो हम लोग घर आ चुके हैं और आए हुए ना आधा पौन घंटा हो चुका है। और आज जो है लेबर लोग की छुट्टी, यानी जो टाइल्स लगाते हैं उनकी छुट्टी है, लेकिन ये लोग कौन है, ये जो काम आज हो रहा है ना finally बहुत बहुत दिन से इसका इंतज़ार था। और ये जो काम है ये हम लोग को स्टार्ट में ही कराना था, लेकिन हो ही नहीं पा रहा था। कहते हैं ना कि जब जिसका वक्त होता है उस वक्त पे ही होता है। तो आज हम लोग के यहाँ हैंडपम्प लग रहा है, देरी सही <laughs> लेकिन लग रहा है। इस वाले जो आगे वाला हॉल है इसमें भी टाइल्स लग चुका है। कल आप लोगों को दिखाया था ना कि ये वाले रूम में टाइल्स लग गया है और जस्ट उसके बगल में यानी जो हम लोग का बेडरूम है उसमें भी टाइल्स लग चुका है। तो सेम टाइल्स लगी है, लेकिन थोड़ा सा ना पैर पैर जैसे इंसान आता जाता है तो सीमेंट बालू इसका लग लग के काफ़ी गंदा, जब एकदम साफ़ हो जाएगा ना उसके बाद आप लोगों को क्लियर दिखाएंगे और अच्छा भी लगेगा, जैसे साफ़ हो जाएगा ना तब उसके बाद। लेकिन फिर भी जो छोटे छोटे जो जो चीज़ें होती रहती है ना वो आप लोग साथ शेयर करने में ना अच्छा लगता है।
तो हम लोग आए थे ना तो आधा पौन घंटा तो ये गए थे हैंड पंप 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 खरीदने के लिए। उतने देर में ना ये मैं पूरा एरिया साफ़ कर दी, बहुत ही ज़्यादा इसमें कूड़ा था, जैसे कि जो भी टाइल्स निकल रहा है ना तो उसका जो है वो सब यहीं पर था, तो पूरा झाड़ू लगाए हैं, पूरा जो कूड़ा था उसको ला के यहाँ पे बाहर फेंके और ये देखिए सब में आग लगाए ताकि सब साफ़ हो जाए। तो और हम लोग घर आ चुके हैं, हम लोग ना सिर्फ हम ही आए हैं, ये भी वहीं पर है। और बाकी जो मेरा काम है वो कर लेते हैं। जो अभी तार पे डाल के सुबह गए थे ना तो उसको हल्की सी धूप की ही बस ज़रूरत थी, तो वो भी सूख चुका है। तो सब कुछ उतार के ले आए हैं और उसे तह लगा के सब कुछ अपनी अपनी जगह पे रख देते हैं। ये जो सोफ़ा है ये खाली कर देते हैं। कुछ हम लोग मार्केट से भी सामान लेकर आए, जैसे कुछ राशन था, जिया का चोकोस था, हैंड वॉश नहीं था। हैंड वॉश हम लोग जानते हैं जो भी पुराना जो हम लोग के पास फेस वॉश था ना उसी से हाथ धो रहे थे। कुछ सब्जी थी, बैगन वैगन दिखाना, तो बैगन वैगन ले लिए, अंडे की एक ट्रे ले लिए, तो ये सब लेकर आए थे। ये सब अपनी अपनी जगह पे रख दिए हैं। और चलिए हैंड वॉश बना लेते हैं। सही बता रहे हैं, बार बार ना फेस वॉश से हाथ धोना पड़ रहा था और साबुन हमारे यहाँ ऐसे टुकड़ी नहीं ये रखते, इनको नहीं पसंद है। तो बस हैंड वॉश बना देते हैं, बना के रख देते हैं। और जितना उसमें नहीं डाले ना उतना बाहर <laughs> बाहर गिर गया। ये सब काम मेरा नहीं है, या तो जिया बनाती है या तो ये बनाते हैं। तो आज मैं भी बना दी। तो बहुत सारा ना इधर उधर गिर गया था, तो मैं सोची लाओ लगे तो लगे हाँ सोचे ना कि वॉश बेसिन को भी धो देते हैं। होता है कि जब आप कहीं हाथ लगाइए ना तो एक ना एक काम एक्स्ट्रा बढ़ जाता है और उसमें कहते हैं ना हर चीज़ में एक अच्छाई होती है, तो अच्छा ही है कि साफ़ भी हो गया। तो ना हैंड वॉश का जो डब्बा था उसको भी अच्छे से धो दिए हैं, लगे हाथ पूरा साफ़ हो चुका है। ठंडी में ना पानी वाला तो पहली बात तो काम करने में ना बहुत ज़्यादा आलस लगता है, लेकिन हम लोग के यहाँ बस ये एक बेनिफिट है कि कहीं भी ना नल में गर्म पानी आता है ना तो काम वाम करने में कोई आलस नहीं आता, हमेशा इंसान पानी में डूबा <laughs> रहे। तो झाड़ू लगा चुके, आवाज़ ना एकदम गला जैसे ना गले में ही बस मेरी प्रॉब्लम हो रही है कि गला बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है। तो उधर से सब काम करके और आ चुके हैं इनके रूम में, यानी जीसू के रूम में। तो बेड वेड साफ़ कर लेते हैं और उसके बाद फिर यहाँ पे भी झाड़ू लगाते हुए और फिर मेरा काम कंप्लीट हो जाएगा। तो आज का व्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे। आई होप कि आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर लीजिएगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं।